हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हो आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको एक ऐसा डिजाइन बनाऊँ बताऊँगी जो दोनों साइड से यूज़ होता है। जैसे हम रिसेबल कोई चीज़ बनाते हैं तो उसमें इसको यूज़ कर सकते हैं, मफरल में, स्टॉल में, और ये स्वेटर में भी बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखो, ये इसकी बैक साइड है और ये इसकी फ्रंट साइड है। तो मैं आपको ये डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी। ये बनाना बहुत ही आसान है, टू रो का ही ये डिज़ाइन है और ये बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है। ये थोड़ा थिकनेस लेके आता है, मोटा मोटा, ठीक है। तो आप इसे बच्चों के स्वेटर में डाल सकते हैं, जेंट्स स्वेटर में डाल सकते हैं। ये डिज़ाइन बनने के बाद बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। इसको मैं फर्स्ट रो से आपको बताती हूँ। ये डिज़ाइन बनाने के लिए आप अपना बॉर्डर बना के जस्ट फर्स्ट रो इसकी बेस की एक उल्टी और एक सीधी ही बना लेना। तो हमारे डिज़ाइन की फर्स्ट रो से मैं आपको बताती हूँ। मैंने पहले डिज़ाइन डाल रखा है, इसीलिए इसकी बेस की सिलाई नहीं बना रही। तो ये देखो, ये टू फंदों का डिज़ाइन है। तो इसमें ये एक फंदा और ये दो फंदे इनके अंदर से, देखो इनके अंदर से हमें एक फंदा निकालना है, एक लूप निकालनी है ऐसे ही। फिर ये जो एक फंदा और ये दो फंदे, दो फंदे थे ना, इन दोनों के, इन दोनों को साथ में बुनना है। ये देखो ऐसे, और इसको छोड़ देना है। फिर ध्यान से देखना, ये एक फंदा और ये दो फंदा, इन दो फंदों के बीच से हमें ऐसे ही एक लूप निकालनी है। पहले तो हमें ये फंदा हमने बढ़ गया हमारा, ठीक है। और अब ये एक फंदा और ये दो फंदा, इन दोनों फंदों को हमें एक साथ बुनना है ऐसे। थोड़ा ढीले हाथ से करना है, नहीं तो थोड़ा टाइट हो जाएगा। ये बॉर्डर जो है थिकनेस लेके आता है, सिकुड़ सा जाता है ये। देखो दोनों का एक किया, फिर सॉरी एक लूप निकाली पहले, फिर दोनों का एक किया ऐसे। इसी तरह मैं आपको पूरी रो बना के दिखाती हूँ। वन टू टू के बीच में से निकाले, फंदे में के बीच में से नहीं निकालनी, साइड से निकालनी है। ये देखो, और ये दोनों को एक किया ऐसे। तो मैं ये रो आपको ऐसे ही बना के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी रो बना ली है। अभी हमारी बैक साइड, ये डिज़ाइन जो है बैक साइड से भी डलेगा। तो हमारी ये बैक साइड, ये हमारी स्टिच, ये हमें फ़र्स्ट फंदा हमें सीधा बुनना है। और देखो, इसमें थोड़ा सा चेंजिंग है। पहले तो हम दो फंदों के बीच में से निकालते थे लूप, अभी हमें एक फंदे के लूप से बीच निकालनी है। ये देखो, ऐसे करके एक फंदा, दो फंदा, इन दोनों फंदों के बीच से एक लूप निकालनी है। और ये वाला फंदा जो हमारा बढ़ गया है, इसको हम घटाएँगे ना तो ये वाला फंदा और ये साथ वाला फंदा, देखो ये बुना, इसके साथ से हम इसको बुनेंगे सीधा, ठीक है। अब इसको छोड़ दिया। अब देखो ये एक फंदे के बीच से लूप निकालनी है, फिर जो ये लूप है, फंदा है इसके और इससे आगे वाले फंदों को, दोनों को एक करना है। उसमें हमें दो फंदों के बीच से लूप निकालनी थी, इसमें हमें एक फंदे के बीच से लूप निकालनी है और दो फंदों का एक करना है, ऐसे। तभी ये बॉर्डर हमारे दोनों साइड से बनेगा। ये इसकी बैक साइड है। ये देखो बीच से लूप निकाला और ये फंदा और इससे अगले वाला फंदा, ये दोनों फंदों को हमें एक साथ बुनना है सीधा। ये देखो इसी तरह मैं ये पूरी रो आपको बना के दिखाती हूँ। ये देखो ऐसे, अब की बार मैंने एक से निकाली और इस दूसरे वाला फंदा इसके साथ में ही बुनेंगे, माइनस को इंक्रीज कर दिए। देखो एक बार ही हम फंदा बढ़ाएंगे, फिर एक दूसरे बार में हम घटा देंगे। ये तो मैं ये आपको पूरी रो बना के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने साथ में स्टिच के साथ एक फंदा बुना था, इस साइड भी हमें एक एक स्टिच के साथ सीधा फंदा ही बुनेंगे और ये हमारी स्टिच। तो मैं ये डिज़ाइन आपको एक बार और जल्दी जल्दी रिपीट करके दिखा देती हूँ मैं। ये देखो ये इसकी स्टिच, और ये पहले उल्टी सिलाई में हमें एक फंदे के बीच से फंदा बुन के दो फंदे माइनस किए थे। अब की बार हम दो फंदों के बीच से फंदा बुनेंगे सीधी साइड, सीधी साइड से ऐसे, और इसको बुना और इन दोनों को फिर एक कर दिया, घटा दिया ऐसे, ठीक है। ये किया दो को एक, फिर इसको माइनस कर दिया। इसी तरह मैं ये रो करके दिखाती हूँ फटाफट से आपको। ये इसकी बैक साइड, ये स्टिच, और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और इसमें एक फंदे के बीच से लूप निकालनी है और ये वाला फंदा और अगले वाले फंदे को हम साथ में बुनेंगे ऐसे। फिर एक फंदे के बीच से लूप निकालनी है और सीधी साइड हमें दो फंदों के बीच से लूप निकालनी है, ऐसे बुनना है। एक फंदे के लूप से निकाली और नेक्स्ट वाले फंदे इसको साथ में बुन लिया। तो मैं ये रो भी कंप्लीट करके आपको दिखाती ये देखना फ्रेंड्स, ये मैंने अपनी टू रो बना ली है। ये डिज़ाइन जो है टू रो का ही डिज़ाइन है और बनने के बाद बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। आशा करते हुए ये डिज़ाइन आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.